हेलो यूट्यूब के दोस्तों नव जो थोम शेफ चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आई होप आप सब ठीक होंगे स्वस्त होंगे आईए दोस्तों आज हम आपको नई रेस्पी के साथ रूब रूब कराते हैं और सिखाते हैं आज की हमारी नई रेस्पी है स्पॉंजी रसगुले की रेस्पी आईए आपको शिखाते हैं नए तरीके से और सिंपल और असान तरीके से दोस्तों उससे पहले जो चैनल पर नए आया प्लीज चैनल को सुस्क्राइब कर लिजे लाइक शेयर कर लिजे इसके लिए हमें जो जो इंग्रीडियन्ट चाहि ये दूद ये दोस्तो गाय का दूद ये रहा दोस्तो थोड़ा सा विनेगर ये दोस्तो एक कप चीनी आप अपने हिसाब से चीनी लीजिएगा और जहां पर हम लेंगे दो टी स्पून आरा रोट इसकी जगह आप मैदा भी ले सकते हैं दोस्तो आए जट पट बना कर रेडी कर लेते हैं सबसे पहले हम दूद का पनीर बनाएंगे आए देख लेते हैं सबसे पहले हम परतन को गैस पर रखेंगे और गैस को ओन करने के बाद हम दूद डाल देंगे दूद आप दोस्तो भैस का भी ले सकते हैं गाई का भी ले सकते हैं दोस्तो ऐसी कोई बात नहीं ज बेड़ेंगे, अब इन्हें अच्छी तरह से लाएंगे, दो मिनिट के लिए लूग दोस्तों दूध हमारा पटने लगा, अब हम गैस को आफ कत देंगे, यह देखिए दोस्तों हमारा पनीर बहुत ही अच्छी तरह से बन चुका, यह देखिए कितना सौफ्ट और स्पोंज पनीरपन के रेडी हुआ है आप जब भी रसगुले बनाए दोस्तों मेरी जहां पर एक टिप जुरू जाद रखेगा आप घर पर ही छैना बनाईए ताजा और उसके रसगुले बनाईए दोस्तों बहुत ही अच्छे और सॉफ्ट और स्पॉंजी रसगुले बनेगे आपके अब हम इने अच्छी तरह से मैश करेंगे दोस्तों यह देखिए आपने इस तरह से आगे की तरफ हाथ को बढ़ा कर इस तरह से मैश करते जाएए तब तक मैश करिए दोस्तों जब तक यह सॉफ्ट ना हो जाए यह देखिए दोस्तों हमारा पनीर बिलकुल सॉफ्ट हो चुका इसे मैंने 7 मिनिट के लिए दोस्तों मैश किया अब हम इसमें डालेंगे एक पिंच के जितना बैकिंग पॉर्डर आपने इसमें बैकिंग सोडा नहीं डालना दोस्तों बैकिंग पॉर्डर ही डालिएगा अब हम इसमें डालेंगे वन टी स्पून से भी कम आरा रोट डालेंगे दोस्तों ये देखिए इससे ज्यादा मत डालिएगा अब हम इने अच्छी तरह से मैश करेंगे ये देखिए दोस्तों मैंने इने अच्छी तरह से मैश करके सॉफ् बनाएंगे दोस्तों इसके लिए हम चोटे चोटे गोले बना कर रेडी करेंगे इस तरह से यह देखिए यह देखिए दोस्तों आपके रस गुले में क्रैक बिल्कुल ना हो दोस्तों बिल्कुल चारो तरफ से अच्छी तरह से गोले हो गोले बनाए दोस्तों यह देखिए बिल्कुल क्रैक नहीं है इसी तरह से हम सभी गोले बना कर रख लेंगे रस गुले गे तेखिए दोस्तो मैंने रस गुले बना कर रख लिये दोस्तो इनके गोले शोटे-शोटे बना कर मैंने कुछ ग्रीन कलर के बनाए दोस्तो कुछ वाइट कलर के आप चाहे तो एक कलर के रसगूल्य बनाने के लिए नई टकनीक और नया तरीका बताएंगे जिससे आपको रसगूल्य बनाने में बहुत इशनी होगी और जही टिप आपने पहले ना कभी सुनी होगी ना ही देखी होगी आज हम आपको कूकर में रसगुले बनाना सखाएंगे जहां पर दोस्तों मैंने कूकर लिया जिसे मैंने अच्छी तरह से वाश कर लिया क्योंकि हम रोज दोस्तों इसमें सब्जी बगारा बनाते हैं और उसकी सब्जी की जो स्मेल होती है रह जाती है हलदी टेल की इसलिए इसे आप अच्छी तरह से वाश कीजिए गार उसके बाद एक घंटे के लिए आप इन्हें धूप में रख दीज秀 गाँ इसकी जो सबजी की समेल लोगी दोस्तों वो निकल जाएगी और आपका कुकर अच्छी तरह से वाश हो जाएगा अब हम इसमें एक कप मैंने जहां पर पानी लिया दोस्तों और जहां पर एक कप ही हम चीनी डालेंगे अच्छी तरह से पकाएंगे इने चम्मत से हम चीनभी को हलाएंगे दोस्तों यह देखिए एक वबाल आने तक हम इने पकाएंगे यहाँ पर दोस्तों हमारी चासनी अच्छी तरह से उबर रही है अब हम धीरे-धीरे हमारे जो रसगुल्य वो डालते जाएंगे धीरे धीरे डालिएगा दोस्तो आप देखे दोस्तो गैस आपने बिल्कुल हाई रखना पंदरा मिनिट के लिए जहां पर एक टीप और दूंगी दोस्तो मैंने जहां पर कप में आधा चमच हमने मैदे को घो दिया और हम इसमें डालेंगे ताकि जो जागा वो अच्छी तरह से बन सके और हमारे जो रसगुल्य अच्छी तरह से पक सके ये देखे दोस्तो अब हमारी जाग बहुत ही अच्छी आएगी ये देखिए दोस्तों जाग अच्छी तरह से आ रहे हैं अब हम वीसर लगाकर एक वीसर लगाएंगे दोस्तों इस तरह से ये देखिए एक वीसर लगाने के बाद जल्दी से आप वीसर को निकाल दीजिएगा और कूकर का धकन भी ओन कार दीजिएगा और आपके रसगुले रडी हो जाएंगे दोस्तो, ये लीज ए दोस्तो, हमारे रसगुले निनी रसगुले बनके रडी हैं, बहुत ही टेस्टी और लाजबाब रेस्पी बनके रडी हुए है दोस्तो आप भी अपने घर पर सुच तरीके से इस रेस्पी को बनाईए और अपने बच्चे और मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए हमारे चैनल को देखते रहें बहुत सारा स्पोर्ट कीजिए थैंक यू दोस्तों हमें अपना समय देने के लिए